हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को unreal को नेविगेट करना बताऊंगा कि किस तरीके से इसके व्यूपोर्ट को हैंडल करते हैं। दोस्तों, जब भी हम कोई भी 3d software use करते हैं तो उसको नेविगेट करना बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। अगर नेविगेशन अगर आपकी अच्छी होती है तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से स्मूथली आप काम कर पाते हैं। अगर नेविगेशन सिस्टम आपका वीक होता है तो आपको फाइलों को हैंडल करने में बहुत प्रॉब्लम आती है। तो ये देखिए मेरा unreal का एक सीन है इस तरीके से, और इसके ऊपर मैं नेविगेशन करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से हम लोग कैमरे को नेविगेट करते हैं, किस तरीके से हम लोग माउस को हैंडल करते हैं, तो वो सारा प्रोसेस मैं इसमें बताऊंगा। तो देखिए इस तरीके से मैं ऑर्बिट कर रहा हूँ, जो रोटेट कर रहा हूँ, उसको कैसे करते हैं, ऑल्ट और लेफ्ट mouse button को हम प्रेस करेंगे तो इस तरीके से हमारा देखिए इस तरीके से कैमरा जो है लेफ्ट और राइट साइड के जाएगा, अप एंड डाउन जाएगा, ठीक है। इस तरीके से देखिए ये हमारा ऑर्बिट हो गया। हम अगर किसी ऑब्जेक्ट के अराउंड हमें घूमना है तो किस तरीके से करेंगे, ऑल्ट और लेफ्ट mouse button को प्रेस करेंगे तो हम लोग उस ऑब्जेक्ट के अराउंड हम लोग ऑर्बिट करेंगे, घूमेंगे, जिस एक तरीके से रोटेट करेंगे। तो इस तरीके से हम लोग पूरे जो व्यूपोर्ट को है नेविगेट करते हैं, रोटेट करते हैं या ऑर्बिट करते हैं। इस तरीके से देखिए इस तरीके से हमें अगर रोटेट करना है तो ऑल्ट और लेफ्ट mouse button को प्रेस करेंगे। और देखिए मैं जूम इन जूम आउट कर रहा हूँ। इसको कैसे करेंगे, ऑल्ट प्रेस करेंगे और राइट mouse button को जब हम लोग सेलेक्ट करेंगे तो जूम इन और जूम आउट होगा हमारा, ठीक है ना, zoom in and zoom out होगा। हम जैसे एक तरीके से कह सकते हैं जेड एक्सिस की तरफ हम लोग जाएंगे माइनस और प्लस में। अगर हमें कैरेक्टर के पास जाना है ऑल्ट और राइट क्लिक करेंगे तो हम लोग जूम इन करेंगे, और आउट बाहर जाना है कैमरे से तो जूम आउट करेंगे। तो हम लोग ऑल्ट और राइट क्लिक का यूज करते हैं। और हमारा जो स्क्रोल, स्क्रॉल बटन है उसके थ्रू भी हम लोग जूम इन जूम आउट करते हैं, ठीक है ना। तो ये दो बटन्स होते हैं, एक स्क्रॉल और राइट क्लिक जो हमारा ऑल्ट के साथ यूज़ करते हैं जूम इन जूम आउट के लिए करते हैं, और जो हमारा लेफ्ट है वो ऑर्बिट करने के लिए करते हैं कि हम किसी ऑब्जेक्ट के अराउंड ऑर्बिट करते हैं। तो ये दोस्तों ये दो बहुत ही पावरफुल, अ, हमारा जो बटन होता है इसको नेविगेट करने के लिए होता है, जो हमारा unreal है इसको नेविगेट करने के लिए होता है। आप भी किसी कैरेक्टर को रखिए और उसके अराउंड और उस कैरेक्टर के पास जाना है तो पहले नेविगेट करना सीखिए, फिर नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को जो मैनिपुलेटर है इसके मूव टूल, रोटेट टूल और स्केल टूल, इन सभी कमांड्स के बारे में बताऊंगा, जो मैनिपुलेटर को किस तरीके से यूज़ करते हैं। सो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।